जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, एसएससी 2022 के लिए हमने 2021 की बुक प्रकाश अवस्थी ऐप में पूर्णतः कंप्लीट कर दी है, यानी 2-3 चैप्टर बाकी हैं और बाकी प्रॉपर करा दिया है, जिसमें advance maths का प्रॉपर थ्योरी के लेक्चर भी हैं और इस किताब के सॉल्यूशन भी हैं। इस किताब में भले अंकगणित लिखा है, अर्थमेटिक लिखा है, पर दोनों चीजें अर्थमेटिक और एडवांस, और सबसे बड़ी बात इंग्लिश एंड हिंदी मीडियम दोनों, that's why bilingual question, chapter wise, type wise proper solve है, जिन्हें प्रकाश अवस्थी ऐप में हम प्रॉपर करा रहे हैं। डेमो के लिए हम यूट्यूब में Algebra के 271 क्वेश्चन डेली 3 बजे आपको मिल जाया करेगा, जो कि 12 दिन में कंप्लीट हो जाएगा। पर याद रहे, Algebra आएगा तब जब आप इसकी थ्योरी को भी हमसे पढ़ेंगे। जी हां, 20 घंटे की थ्योरी के वीडियो ऑलरेडी प्रकाश अवस्थी ऐप में है। बात को समझो, चीजों को जानो। तो ये जो बच्चे CHSL, CPOSI, MTS, GD, SSC CGL, SSC CGL mains, मतलब एसएससी से रिलेटेड किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इसका कोर्स नाम मात्र के शुल्क में प्रकाश अवस्थी ऐप से बाय कर सकते हैं। ये पहली बात। कैसे बाय करना है उस पे भी हम चर्चा कर दें। प्रकाश अवस्थी ऐप को डाउनलोड कर लेना, बात को समझो। उसके बाद स्टोर में आप क्लिक करना, कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जिसमें ये थर्ड किताब है। जी हां, अलग-अलग किताबों का अलग-अलग रेट है, किताब प्लस थ्योरी के साथ। सबसे बड़ी बात, यहां पर जब आप देख रहे होंगे तो फीस आपको ट्रिपल नाइन दिखा रहा है। अभी हमने ऑफर दे रखा है, शिवरात्रि ऑफर है बच्चा, ठीक है, ट्रिपल नाइन की जगह कम फीस में। सर कैसे, अभी समझो। यहां लिखा है बाय now triple nine, यहां पर आप क्लिक मत करना। जैसे आप फेसबुक वगैरह चलाते हैं, इसको ऐसे स्क्रॉल करना, जहां आपको वीडियो, हाँ 2 साल की वैलिडिटी के साथ है, स्क्रॉल करना। स्क्रॉल करोगे तो कुछ ऐसा दिखाएगा कि 2000 फीस, 1001, फिर जहां वहां देखोगे तो कूपन कोड अवेलेबल दिखाएगा। क्या दिखाएगा? कूपन कोड अवेलेबल दिखाया जाएगा।
अलग-अलग ऑफर आते रहते हैं, अलग-अलग डिस्काउंट आते रहते हैं। अभी जो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा वो प्रकाश 600 ऑफ, यानी ये कोर्स 399 रुपीज में 2 साल की वैलिडिटी के साथ आपको मिल जाएगा, जिसमें अर्थमेटिक एडवांस दोनों प्रॉपर है। एसएससी के किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए बहुत हेल्पफुल है। बाकी कैसे पढ़ाया जाता है तो अभी 271 क्वेश्चन Algebra के आपको मिल जाएंगे। बढ़िया से पढ़िए, प्यार से सीखिए। जी हां दोस्तों, 238 नंबर से हम लोग सॉल्व करेंगे और देखेंगे प्रकाश टेक्निक। समझो, जैसे ये क्वेश्चन है, अब ये क्वेश्चन हमें समझ में नहीं आ रहा है कि एक्चुअल में करना क्या है। याद रहे, जब भी ये दो वेरिएबल दे, पहले समझो, और चारों ऑप्शंस एज ए इंटीजर दे, एज ए इंटीजर मतलब इंटीजर क्या, रियल नंबर दे, रियल नंबर मतलब वास्तविक संख्या। तो किसी एक वेरिएबल को निपटा दो यानी शून्य कर दो। हम यहां पर ए को जीरो कर दे रहे। ऐसा करने से देखिए ये निपट गया, ये भी निपट गया, ये निपट गया, ये निपट गया। यहां से बी बाहर आया, उधर से बी आया, बराबर एक, यानी बी की वैल्यू वन बाई टू आई। और देखो जब ए निपट गया, यानी निपटने का सेंस जीरो कर दिया, तो ये तो वन हो गया। अब वन माइनस वन बाई टू का स्क्वायर एक बटा चार, ये समाज इसी को तीन बटा चार कहता है। प्यारे दोस्तों, कैसा लगा ये सॉल्यूशन, एक बार विचार कीजिए। आज कई सारे क्वेश्चन में काला जादू लगाया जाएगा जिससे आप लेबल को समझ सकते हैं। अब बताइए कैसा लगा, खुशी मिली कि नहीं मिली? याद रहे चारों ऑप्शंस रियल नंबर है तो ही हमने ऐसा खेला। पेशेंस रखना और चीजों को सीखना। अंत में आज दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। दोस्तों ऐसा क्वेश्चन आप देखोगे वास्तव में तो अगर आपने जीवन में कभी भी तैयारी की होगी, कभी भी तैयारी की होगी, ऐसे क्वेश्चन हम लोग बचपन में पढ़ते थे और भयंकर लगे रहते थे सॉल्व वॉल्व करने में। अब ऐसा नहीं करना, क्योंकि आप ठहरे Prakash Sir स्टूडेंट। ये वेरिएबल खूब सारे हैं, किसी एक वेरिएबल को निपटा दो, यानी ए बराबर जीरो कर दो। पेशेंस से करना, ए बराबर जीरो, तो ए बराबर जीरो यानी ये चीज निपट गई, ए बराबर जीरो यानी ये चीज निपट गई, बस ये बचा। अब ये ज्यादा जीरो के चक्कर में नहीं, हमने एक को अभी निपटाया।
थोड़ा सा ऑप्शंस में देख लें, ये ए से ए निपटा, बोलो हाँ, तो ये चीज कहीं बी माइनस सी नहीं बन रही है, यानी ये गलत हो गया। ए से ए मतलब ए तो निपट गया, अब ये देखो ये बी सी हो गया और बी माइनस सी यानी C is the right answer. लेकिन चेक सारे करेंगे, चेक इसलिए सारे करेंगे, हो सकता है कि ऑप्शंस बदल जाए, तो ये ध्यान रखना इस पैटर्न पे। अब यहां देखा जाए ए जीरो कर दिया Prakash sir ने, अब देखो ये भी बीसी हो गया, बोलो बोलो, और ये देखो बी माइनस सी दिख रहा है ना, इसीलिए मैंने ये तरीका आपको बताया। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर ये का आप ही बता रहे हो, आप ही इसे कर रहे हो। हाँ मेरे भाई, भाई जो लॉजिक बताएंगे हम उस पर करके भी दिखाएंगे। मैंने क्यों कहा कि आगे चेक करेंगे, आप विचार कीजिए, ठीक है। तो अब ये दो ऑप्शंस हमारे सेम हो गए, बट जब हम यहां खेले थे यहां हमारे चारों के चारों ऑप्शंस अलग दिख रहे हैं, तो अब यहां हमारे लिए खतरा है, सबसे बड़ी बात। तो अब हम यहां इस क्वेश्चन में अपनी वैल्यू से पलटेंगे, ए बराबर जीरो नहीं करेंगे और पलटना पड़ेगा। अभी भी पेशेंस रखो, मैं कोई जल्दबाजी नहीं करने वाला हूं, यह बात हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना। अब एक चीज समझो, अब हम इसमें c बराबर जीरो कर रहे हैं। भाई a बराबर जीरो करने से हमें कष्ट हुआ, c बराबर जीरो कर रहे हैं। सर c बराबर जीरो क्यों? एक तरीके से ये और ये मुझे थोड़ा अलग अलग नजर आ रहा है, मतलब इसमें देखा जाए सिर्फ ये दोनों a minus B A minus B नजर आ रहा है, बाकी में हमें कोई तकलीफ नहीं है। विचार करना, विमर्श करना और हमारी बातों को समझना। तो c बराबर जीरो किया, अभी भी पेशेंस रखना, हो सकता है ये भी खेला हो जाए मेरे साथ, तो फिर हम आपको एक बढ़िया टेक्निक बता देंगे। अगर मेरे साथ खेला हुआ, ये निपट गया, ये निपट गया, मतलब अब ये आना चाहिए, यही ना। C बराबर जीरो रखा, C बराबर जीरो रखा, तो देखो C बराबर जीरो से पहले समझना, C बराबर जीरो से तो ये प्लस का है, ये माइनस का है, यानी अब ये गलत हो गया। उस टाइम C भी था B भी था, कुछ समझ रहे हो ना, कुछ समझ रहे हो ना, इसका मतलब B आंसर होगा। फिर भी हम देखो यही चीजें सीखनी है, तभी तो हम समाज से अलग होंगे। अब C जीरो तो C जीरो कर दो, यहां B A B माइनस में ये पॉजिटिव तो ये गलत हो गया, यानी दो निपट गए। C जीरो करो यानी ये जीरो हुआ। यहां देखो ये B माइनस और ये माइनस, तो माइनस का गुणा करोगे तो ये A माइनस बी और ये ए बी बन जाएगा, मतलब अभी तो ये है, अगर इसमें भी वही चीज आ गई तो खतरा बना हुआ है। सी जीरो सी जीरो, ये देखिए तो ये माइनस का ए बी है और ए माइनस बी हमें पॉजिटिव चाहिए, यानी आप सीख गए प्रकाश कला।
Option number B is the right answer. कैसा लगा प्यारे दोस्तों? हम कई सारे तरीके जानते हैं, हम जनरल तरीके जानते हैं, हम नहीं बताएंगे, वो तो किताबों में छपे हुए हैं। और क्या, वो तो छपे हुए हैं, आप चीजों को सीखो। मैं सिखाना क्या चाहता हूं, ठीक है। दो सौ उनतालीस के बाद जैसे ये क्वेश्चन सीखेगा India Prakash sir, very very important question आने वाले एग्जाम में, और ये आते हैं तो बच्चों की याद आती है Prakash sir कानपुर वाले की। वाई स्क्वायर बराबर वाई प्लस सेवन, पहले बोलो हाँ। अब हमका क्या चाहिए, वाई क्यूब चाहिए। अब बच्चा कह रहा सर अरे वाई से गुणा कर दो, वाई क्यूब हो गया, बोलो बोलो y square plus seven y, क्या कोई तकलीफ नहीं। और दोस्तों वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर, तो वाई की वैल्यू ये है, उठाकर यहीं रख दो। तो सीखेगा इंडिया Prakash sir कानपुर वाले के साथ। Eight y plus seven is the right answer. आप बताओ कैसा लग रहा है? कोई तो कमेंट करो कि सर मजा आ रहा है, ठीक है। Good evening all of you मेरे प्यारे दोस्तों, बढ़िया से पढ़िए, आप सीखो, ये कलाओं से ही जल्दी आंसर आएंगे। आप सोचो कि आप मेहनत करोगे, जब ये क्वेश्चन हमारे railway और एसएससी के एग्जाम में आते हैं तब याद आती है कि सर कुछ तो समथिंग। अब देखो यहां चारों ऑप्शंस अलग है, पहले ये देखो चारों ऑप्शंस अलग है, बात को समझना। ऐसा कर लो, एक तरीके से मैं आपको बता दूं ये साइक्लिक है, जैसे ए अपॉन बी तो ए की जगह बी अपॉन सी, फिर बी अपॉन ए तो बी की जगह वो बदल रहा है, यानी साइक्लिक है। साइक्लिक केस में आप ये समझ लो ए बराबर बी के और बी बराबर सी के, ऐसा मान लो, मेरी बात को समझना। जब साइक्लिक है भाई ये तो पलट रहा है ना एक दूसरे में, रोटेट हो रहा है, मतलब ए की जगह बी आ रहा, बी की जगह सी आ रहा, तो तीनों हमारी नजर में बराबर है जब साइक्लिक का खेला हो। अब एक चीज देखो, जब बराबर है तो ये बराबर तो यहां से एक आएगा, यहां से एक आएगा, यानी x बराबर दो हो जाएगा। सिमिलरली y बराबर भी दो हो जाएगा, z बराबर भी दो। उठाकर रख दो, तीनों का गुणा आठ माइनस चार माइनस चार माइनस चार माइनस का चार। कैसा लगा? कभी सोचा था ऐसे होगा? विचार कीजिए, विमर्श कीजिए और हमारे तरीके को सीख लीजिए, ठीक है प्यारे दोस्तों। अभी सारा फोकस क्वेश्चन तक, फिर उसके बाद अलग-अलग चर्चाएं करेंगे। मैं लॉजिक भूल जाऊंगा ना, मैटर ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज की डेट में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जिस वक्त ये क्वेश्चन समाज में आया था बहुत से लोग सोचे करेंगे कैसे, और सबसे आसान क्वेश्चन यही था। और बताओ, आज तरीका सीखना प्यार वाला दोस्तों, ए ए स्क्वायर, देखना कितना प्यारा तरीका है, बराबर वन, इससे ए कॉमन ले लो, One plus A plus A square बराबर वन, तो आप कह सकते हो one plus A plus A square बराबर वन बाई ए। पहले बोलो हाँ। जब आपने प्यार से बोला हाँ हाँ हाँ, तो बस अब यहां पर ए क्यूब और यहां पर वन बाई ए की जगह ये चिपका दो। क्या चिपकाओगे? One plus A plus A square. दोस्तों देखा ये जाए, देखा ये जाए one plus A plus A square, मेरी बात को समझना, तो ये वन बाई ए हो गया, ये क्या हो गया? वन बाई ए हो गया, वन बाई ए हो गया। बोलो मगर प्यार से। अब एक चीज समझो, वन बाई ए की जगह ये है ना, अरे हमने रिप्लेस कर दिया ना मेरे भाई। अब यहां देखो, यहां कहां गया, इस पूरे की वैल्यू वन है। गौर से देखो, ये चीज और ये चीज, ये दिख रहा है, तो इसकी वैल्यू वन, वन प्लस वन बराबर टू। इसका आंसर दो होगा। क्या होगा? दो होगा। एक बार विचार कीजिए, विमर्श कीजिए। Two is the right answer of this question. बोलो हाँ। प्यारे दोस्तों, तरीका सीखो, कुछ नहीं था क्वेश्चन में और आप जूझ जाओगे। ये वो क्वेश्चन है जो बच्चे टीचरों को भेजते हैं, doubt sir, sir doubt sir, ऐसे करते हैं। सभी लोग अभी पढ़ाई पर फोकस कीजिए। तो आई होप ये चीज आप समझ गए होंगे। कैसा लगा फिर समझो, ए क्यूब, ए और ए स्क्वायर की वैल्यू वन है, तो ये तो वन हो गया और ये वन, वन वन टू, मुद्दा खत्म। खुशी तो मिल रही होगी। ये वो क्वेश्चन है, ये वो क्वेश्चन है कि जब ये क्वेश्चन आया था तो एक हमारे टीचर है, बहुत फेमस है, ठीक है, आप क्वेश्चन देख लीजिए, बहुत फेमस है और मार्केट में, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, तो उन्होंने ये क्वेश्चन गलत बता दिया था जल्दबाजी में, और इस पे बहुत ज्यादा मीम्स बने थे, इसी क्वेश्चन पे मीम्स बने थे। अब मैं नाम नहीं लूंगा, ठीक है, जल्दबाजी में कि ए बराबर वन, बी बराबर वन और सी बराबर वन रख दो, वन वन रख दिया, तीन आंसर, आंसर तीन ही था, ऐसा नहीं है, पर वो समझ गए ना। तो इस पे बहुत मीम्स बने थे इस क्वेश्चन में, ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन है। मैं टीचर का नाम नहीं लेना चाहता हूं क्योंकि टीचर टीचर होता है, हो सकता है जल्दबाजी में गलत हो गया हो, ठीक है, पर वो जो मीम्स बने थे, चार चार पांच पांच मिलियन लोगों ने उस मीम्स को देखा था, यानी ये वही क्वेश्चन। चले, अब आपको नहीं मालूम तो कोई बात नहीं, ईमानदारी से करेंगे, ठीक है। देखते हैं क्या कमेंट में किसी को मालूम है कि वो कौन सा टीचर था, कोई तो बताए।
चलो एक बच्चे को मालूम है, उसने नाम भी ले लिया है, ठीक है। चलिए अनुराग कुमार, चल बहुत अच्छे। ये सब अब मैं गलत नहीं बोलूंगा, कभी भी गलत नहीं बोलूंगा, ऐसा मेरा खुद का मानना है। प्यारे दोस्तों इसको k के बराबर मानते हैं, यानी x बराबर k की पावर वन बाई टू ए हो जाएगा। ऐसे ही इसको बोलेंगे y बराबर k की पावर वन बाई टू बी बोलेगा, और z बराबर k की पावर वन बाई टू सी हो जाएगा। वहां आएंगे तो एक चीज मालूम है कि x स्क्वायर बराबर yz, पहले बोलो हां। अब यहां से उठाकर रख दो वैल्यू, तो वैल्यू रखेंगे, देखिए आंसर लाना एक प्राचीन कला है, कॉन्सेप्ट को सीखना चाहिए। यहां रखेंगे तो ये हो जाएगा k की पावर टू अपॉन टू ए, यहां रखोगे वन बाई टू बी ऐसे इंटू k की पावर वन बाई टू सी। प्यारे दोस्तों ये टू से टू, अब सेम बेस है तो आप लोग जानते हो कि ये पावर जुड़ जाती है। चलो मैं लिख देता हूं, देखिए इसके स्टेप गैप किए जा सकते हैं। देखिए मैं आपको साफ बताऊं, पर मैं तो सारे स्टेप करके दिखा रहा हूं, स्टेप गैप किए जा सकते हैं। फिर देखो मेरे प्यारे दोस्तों, अब मैं यहां लिख देता हूं, तो यहां से एक बात निकल के आई कि वन बाई ए बराबर इसके हो गया, एलसीएम भी लगे हाथ ले लो ऊपर, समझ गए, b plus C upon two B C, यानी टू बी सी बराबर A B plus A C हो गया। दोस्तों ये वैल्यू उठाकर यहां रख दो, ए बी, ए बी और ए सी की वैल्यू, ए बी और ए सी की वैल्यू टू बी सी है, तो एक बी सी ये है और टू बी सी वो, यानी three B C upon B C, इसका आंसर तीन आएगा। ये इसका प्रोसेस है, इसको सीख लेना मेरे भाई, अन्यथा आप स्वयं जिम्मेदार हैं। चलिए बहुत अच्छे मेरे प्यारे दोस्तों, अरे मैंने, मैंने क्या कहा कि भाई टीचर भी इंसान है, गलतियां हो जाती हैं, पर माना जाता है कि कोशिश यही करो कि चीजों को सही वेल मैनर एक्सप्लेन करो, भावनाओं में बहकर नहीं। ये वो क्वेश्चन है, अब कह दो सर ए बराबर वन रख दो, बी बराबर वन रख दो, सी बराबर तो X square Y square Z square, तो ऊपर की कंडीशन तो मुद्दा ही खत्म कर दोगे, समझ गए ना। फिर एक्स स्क्वायर बराबर क्या वाई जेड के होगा। कभी विचार कीजिए, पड़ोसियों से पूछिए, कंडीशन होना चाहिए, ठीक है। कोई बात नहीं, गलतियां इंसानों से ही होती हैं। तीन इसका आंसर हमसे हो जाती है, दूसरे क्या बात है, पर हम बता रहे हैं, मतलब फेमस हो गए वो, ये चीज बताया, हमारे शब्दों को कोई गलत मतलब में ना ले।
कभी-कभी गलत करने से टीचर फेमस हो जाता है, ये भी एक बड़ा मुद्दा है। देखिए, इफ बी प्लस सी बराबर दिस वन, दिस बराबर दिस वन, देन इतना का मान बताइए। दोस्तों यहां पर भी आप देखिए, जो शुरुआत से मैं बता रहा हूं, साइक्लिक, साइक्लिक क्या है, यहां से ये चीज है, फिर यहां से ये चीज है, यानी ये सब साइक्लिक पैटर्न पे आ रहा है। बोलो हां, जब ये साइक्लिक पैटर्न पे आ रहा है इन जनरल, देखिए तो ऊपर और कोई कंडीशन तो दी नहीं गई, तो इसलिए ए बराबर बी बराबर सी। यहां पर भी बच्चे कह देंगे साइक्लिक है सर, ये साइक्लिक है, लेकिन साइक्लिक होने के बाद does not equal to zero और ये इस पे फिट नहीं बैठ रहा, इसलिए यहां पर ऐसा नहीं करते, इसीलिए टीचरों से गलतियां होती हैं। और मेरा सिस्टम बंद हुआ, चलता हुआ सिस्टम, ऐसा कैसे? 244 नंबर, इफ बी प्लस सी बराबर ए एक्स, सी प्लस ए बराबर बी वाई इतना, तो ये साइक्लिक पैटर्न पे है। ये क्या है? साइक्लिक पैटर्न पे है। साइक्लिक पैटर्न पे जब है तो दोस्तों याद रखना ए बराबर बी के और बी बराबर सी के, ऐसा रख देंगे। अब ऐसा जब रख देंगे तो आप देखो उधर हो जाएगा टू ए बराबर ए एक्स, यानी एक्स बराबर दो। सिमिलरली वाई बराबर भी दो आएगा और जेड बराबर भी क्या आएगा, दो आएगा। दोस्तों सेम चीज दो दो आएगी। आप एक बटा नौ ऐसे रखिए, अब जहां x है वहां तो ये एक बटा तीन प्लस एक बटा तीन प्लस एक बटा तीन, तो इस पूरे की वैल्यू वन हो गई, यानी इसका आंसर वन बाई नाइन हो गया। बढ़िया से सीखिए, हमारे साथ सीखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, 245 नंबर, जबरदस्त क्वेश्चन है, जबरदस्त। अब खुद ही डिसाइड करो क्या हमारे एग्जाम में नहीं आ सकता, विचार कीजिए। तरीका सीखना है तो प्रकाश कॉन्सेप्ट पे फोकस करिए। थ्री की पावर ए, क्या 27 को तीन की पावर तीन बी लिख सकते हैं और इक्यासी को तीन की पावर चार सी लिख सकते हैं? तो आप कहोगे हां सर, क्यों नहीं लिख सकते? सीधी सी बात है सर, क्यों नहीं लिख सकते भाई? ये तीन की पावर चार इक्यासी, तीन की पावर तीन। अब एक चीज देखो, ये ए है, ये थ्री बी है, ये फोर सी, देखा जाए ये सब बराबर होंगे, पर आप देखो चार और तीन का एलसीएम लोगे तो बारह आएगा। पहले बोलो हाँ, चार और तीन का एलसीएम लोगे तो बारह। अगर ए के साथ कॉफिशिएंट वन है तो वन से भाग दोगे तो ए बराबर बारह ले लो, अभी समझ जाओगे। थ्री बी बराबर दिस वन, तो बी बराबर चार होगा।
और फोर सी बराबर दिस वन यानी सी बराबर तीन। अब आप खुद विचार करें, अगर मैं ए, ए की पावर बारह, बी मतलब ये बारह, चार तिहाई बारह, ये मतलब ए बी सी की ये वैल्यू रखते ही कहीं ना कहीं हमारा फिट बैठ गया। लेकिन इसके आगे चेक जरूर करो, ये नहीं कि छोड़ दो। तो ये बारह गुणे तीन गुणे चार एक सौ चवालीस है, मतलब जो माना है वो सही है। अगर ये फिट ना बैठता, पहले समझो, अगर यहां सही ना रहता तो यहां बारह के, थ्री के, फोर के एज ए कांस्टेंट वैल्यू लेना पड़ेगा, ये बात याद रखना। अब कुछ नहीं करना मेरे भाई, उठा के रख दो। ए की वैल्यू एक बटा बारह, पहले तो बारह ऐसे ही है क्योंकि बारह लगा है, देख लेना, एक बटा बारह, बी चार है तो चार दूना आठ, सी तीन है तो ये पंद्रह हो गया, बारह ऐसे। नीचे का एलसीएम लोगे तो ये समाज एक सौ बीस बोलेगा, बारह से भाग तो दस, आठ से ये पंद्रह और पंद्रह से भाग दोगे तो आठ आएगा। ऑप्शंस पे ध्यान दे रहे ना, पंद्रह आठ दस, शायद तैंतीस होगा, बारह से गया तैंतीस बटा दस आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर थर्टी थ्री बाई टेन आएगा, तैंतीस बटा दस इज द राइट आंसर. प्यारे दोस्तों, जैकी मीना जी, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। क्लास का टाइम क्या है वो सब TELEGRAM में डाल देता हूं, ठीक है। तैंतीस बटा दस इज द राइट आंसर. दोस्तों खतरनाक क्वेश्चन हमारे स्क्रीन के सामने। बच्चा कहने लगा सर ये होगा कैसे, हम खुद सोच रहे हैं कि होगा कैसे। नहीं, हमेशा याद रखना ये सब आसान क्वेश्चन होते हैं, सिर्फ डराने के लिए है और कुछ नहीं। मैं आपको बता दूं, इफ यदि a square plus B square plus C square बराबर शून्य हो तो याद रखना a बराबर जीरो होता है, b बराबर जीरो और c बराबर जीरो। अगर कभी भी ऐसी कंडीशन दिख जाए, बोलो मगर प्यार से, देखा ये जाए ये वैल्यू भी जीरो के बराबर करना होगा, ये भी जीरो के बराबर और ये भी जीरो के बराबर। प्यारे दोस्तों आप खुद देखो, जब ये जीरो के बराबर करना है तो यहां से a प्लस बी बराबर दो आया, b प्लस सी बराबर पांच आया और c प्लस ए बराबर पांच आया। बोलो मगर प्यार से। दोस्तों जब ये ऐसा आया दो पांच पांच, अब आप जब जोड़ोगे तो आप जब जोड़ोगे तो देखो तो ये हो जाएगा बारह और ये हो जाएगा a plus B plus C, और दो बार ए दो बार बी दो बार सी तो दो से भाग, यानी ये छह।
नहीं कुछ गड़बड़ है, एक सेकंड, नहीं सही है, सही है, तो ये 6 हो जाएगा। अभी इसमें मुद्दा रहेगा, देखा जाए बी और सी का योग 5 है यानी ए 1 होगा, फिर सी और ए का योग 5 है तो बी भी 1 होगा और सी 4 होगा, 4 1 5 मतलब यही होगा, ठीक है। ये एबीसी का मान आ गया। ये उठाकर बस कहां रखना है दोस्तों, यहां रखना है। तो B प्लस सी का मान 5 है, बोलो हाँ, पावर A यानी 1 हो गया, C प्लस बी का मान भी 5 है, C प्लस ए का मान 5 है, पावर 1 माइनस 1 और ये स्क्वायर रूट, यानी इसका आंसर 3 आएगा। कैसा लगा ईमानदारी से बताइए, सभी लोग कमेंट जरूर करिए जिससे मुझे लगे कि आप लोग पढ़ रहे हो। चलिए आई होप इसका आंसर सारा मासूम सा बच्चा जान गया होगा। 3 आएगा, 3 आएगा, 3 आएगा। एक बार प्यार से बोलना हाँ sir, concept is the power, और हमें समझ में आता है। क्या ये क्वेश्चन टफ था? मासूम से बच्चे डरना नहीं, मैं रिपीट कर देता हूं। This value is equal to 0, क्योंकि A square plus B square plus C square बराबर 0, इसका मतलब ए 0 बी 0 सी 0 ये होता है। तो ये पूरा होल स्क्वायर, ये भी होल स्क्वायर, ये भी, हर एक वैल्यू 0 के बराबर, यानी ए प्लस बी बराबर 2, बी प्लस सी बराबर 5, सी प्लस ए बराबर 5, तीनों को जोड़ा ए बी सी बराबर बारह बटा दो छह। अब यहां देखो सी और ए की वैल्यू 5 है, तो सी और ए 5, जैसे नहीं एफिशिएंसी टाइम एंड वर्क में करते थे वैसे एक एक चार निकाल लिया, बस उठाकर इसमें रख दो, आंसर आ जाएगा 3। अब ठोको लाइक, बोलो हाँ। चलिए 246 के बाद प्यारे दोस्तों खेला होबे का होबे खेला होबे सर, इसका आंसर बताओ। प्यारे दोस्तों यहां तो एक्स वाई जेड निकली आएगा और तत्पश्चात इसका आंसर आएगा। सर कैसे? जब इन तीनों इक्वेशन को जोड़ोगे तो 2 बार एक्स है, 2 बार वाई है और 2 बार जेड है। पहले बोलो हाँ। अरे बचपन में टाइम एंड वर्क पढ़ा है कि नहीं पढ़ा? बस वही है। 13 15 16 होता है 31, 31 13 होता है कितना? 44, 44 हो जाएगा। यानी x plus Y plus Z बराबर किसके 22 हो जाएगा। दोस्तों चीजों को सीखा करो। X प्लस वाई जो कि ये 13 है, तो ये z क्या होगा, यानी 13 इसमें घटाओगे तो z 9 आएगा।
बोलो हाँ। Y प्लस जेड आप देखो 15 है तो 22 में 15 घटाओगे तो 7 आएगा, 9 7 16 इसमें घटाओगे तो ये 6 आएगा। सभी को जोड़ के चेक कर लो, 15 7 ठीक है। कहता है हमसे यहां पर आप देखिए ये x ये x कॉमन लेके काट दो, y और z का योग, तो y और z का योग तो यहां कहीं भी है जो कि ऊपर 15 है, और y z y z y z y z हमने निकाल लिया है छह गुणे नौ यानी चौवन, तीन से भाग दो, पांच बटा अठारह, यही उत्तर हमारा। The right answer of this question five by eighteen. अब ये बताओ क्या ये हमारे एग्जाम में नहीं आ सकते? विचार कीजिए, विमर्श कीजिए सभी लोग और प्यार से पढ़ लीजिए। चलिए, तो पांच बटा अठारह is the right answer of this question. दोस्तों बहुत प्यार से सीखिए सारे जहरीले क्वेश्चन। कहता है a बराबर टू बी के बराबर एट सी के और a प्लस बी बराबर सी तेरह के, देन द वैल्यू ऑफ. एक चीज समझो, ये चीज ऐसे बोल रहा है, ये चीज ऐसे बोल रहा है, a बराबर टू बी के और टू बी बराबर आठ सी के। थोड़ी देर पहले आपने देखा होगा तो यहां एक दो आठ, इसका एलसीएम हमने आठ लिया। पहले समझना, इसका एलसीएम हमने क्या लिया, आठ लिया। जब ए से भाग दिया तो एक तरीके से इससे भाग दे रहे हैं तो ए बराबर आठ आ रहा है। पहले समझो मेरी बात को, इससे भाग दे रहे हैं तो बी बराबर चार आ रहा है और सी बराबर एक आ रहा है। इसके बाद हमने लास्ट टाइम बताया था कि इन तीनों को जोड़ो, देखो तेरह आ रहा है तो ठीक है। जैसे थोड़ी देर पहले हमने मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको ज्ञान दिया था, याद करो कि अगर यहां पर हमने a बराबर बारह, तीन और चार निकाला था, हमने कहा था अगर इन तीनों का इंटू एक सौ चौवालीस ना आए तो इनमें k का मल्टीप्लाई करके फिर k निकाल कर करते हैं। अब जब आ ही जा रहा है तो मुद्दा ही खत्म। जैसे यहां पर हम आए, यहां पर आए तो हमने देखा इसके साथ एक है, इसके साथ दो है, इसके साथ आठ, तो एलसीएम तो आठ ही आया। भाग दोगे तो आठ, यहां से चार, यहां से एक, और आठ चार बारह एक तेरह, ये ऑलरेडी तेरह है तो कोई बात ही नहीं। अगर ना होता तो समझदार हो। अब बच्चा ए स्क्वायर आठ का स्क्वायर चौसठ, चार का सोलह, एक का एक, रूट लगाए, नीचे टू सी है, ऊपर इक्यासी, नौ बटा दो, यही आंसर। ठोको लाइक, बोलो हाँ, तो बच्चा बच्चा जानेगा ये आंसर आएगा।
चलिए, हर एक बच्चा जान रहा है। एक प्यारा क्वेश्चन आपके सामने, याद रहे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेशन है आपके जीवन का। ये क्वेश्चन भी समझे, बढ़िया क्वेश्चन है, बच्चा कंफ्यूज आ जाएगा इस क्वेश्चन को देखकर कि सर ये क्या है। हाँ, टीचर कंफ्यूज आ जाएगा तो आप नहीं। देखो इन दोनों को साथ मिलाओ पहले, जब हम इनको साथ मिलाए तो तीन ऐसे वन माइनस ए अपॉन ए ऐसे, और ये तीन ऐसे ए अपॉन वन माइनस ए ऐसे, बोलो हाँ। और 19 में 9 गया तो ये समास 10 कहेगा। मेरे एक एक कड़वे शब्द को समझना, वन माइनस ए अपॉन ए ऐसे रखा और ये ऐसे रखा और ये दस बटा तीन, क्या मैं इसे तीन प्लस एक बटा तीन लिख सकता हूं? तो आप कहोगे हां लिख सकते हो। देखा ये जाए, पहले मेरी बात को अच्छे से समझ लेना, कल को कोई ये ना कहे सर वाई दिस कोलावरी। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं थ्री प्लस वन बाई थ्री? बोलो हां। पर मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूं, ए वन माइनस ए ऐसे और ऊपर वही लिखा हुआ ए वन माइनस ए, और इसमें भी हम यही चीज लिखें जैसे ये लिखा हुआ है। देखिए यहां से हमें एक बात समझ में आ रही है क्या, कि इस पोर्शन की वैल्यू अगर हम तीन भी ले सकते हैं, भाई इस पोर्शन की तीन ले लें, या पहले समझो, या वन बाई थ्री भी ले सकते हैं। देखिए इस पोर्शन की वैल्यू भी तीन हम ले सकते हैं। तो यहां से इसीलिए ऑप्शन में दो दो आंसर आ रहे हैं। अगर वन माइनस ए बाई ए बराबर हमने तीन लिया, स्क्वायर कर दो दोनों का, ये नौ हो गया, नाइन ए दस ए, यानी वन बराबर टेन ए के, तो ए बराबर एक बटा दस। देखो किस ऑप्शन में है, तो इसमें ऑप्शन में है, फिर यही आंसर घोषित कर दो, यही आंसर घोषित कर दो। क्या आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं कि नहीं? और एक चीज समझो, वन माइनस ए अपॉन ए को एक बार तीन ले सकते हो, एक बार वन बाई थ्री ले लो, दोनों से, दोनों से करके देख लो, तो एक बटा दस, और अगर मैंने इसको वन बाई थ्री ले लिया, फिर ये किया तो वन माइनस ए अपॉन ए ऐसे, अब एक बटा नौ ऐसे, पहले समझो तीन भी ले सकते हैं इसको और वन बाई थ्री भी ले सकते हैं, इसीलिए दो दो ऑप्शन आ रहे हैं। या नौ हुआ माइनस का नाइन ए बराबर ए, ये इधर आया तो नौ बटा दस फिर से ए के हुआ, इसीलिए आंसर ये है। ठीक है, ये चीज चाहो तो ना लिखो तो भी कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, क्योंकि आप समझदार हो, आप समझदार हो कि एक बार इसको तीन लेना, एक बार वन बाई थ्री लेना, दोनों से आपको आंसर की अनुभूति होगी। कैसा लगा? अरे कोई तो बोलो कि मजा आ गया। दो सौ उनचास के बाद प्यारे दोस्तों 250 नंबर, लोगों ने कहा कैसे होगा, हमने कहा प्यार से सॉल्व होगा। ये वो क्वेश्चन है जो जिंदगी बदल सकते हैं हर एक एग्जाम की तैयारी करने वाले बच्चों की। कुछ नहीं है, देखो इसमें ये चीज ऐसे आ गई, वो चीज ऐसे ले आओ, और ये तेरह ग्यारह उधर हो गया, तेरह ग्यारह, तेरह ग्यारह, तेरह ग्यारह, तेरह ग्यारह, तो ये दो हो गया। बचपन से अभी तक हमने आपको सिखाया है, मतलब बचपन ही समझ लो और क्या, कि अगर ये चीज दो के बराबर है यानी ये वैल्यू एक के बराबर होगी, इसका रिवर्स है तो वही चीज एक के बराबर, मतलब ए अपॉन बी बराबर वन, यानी ए बराबर बी के, तभी ये पॉसिबल है। दोनों का योग दस है, इसका मतलब ए बराबर पांच और बी बराबर पांच, और दोनों बराबर भी हैं, बराबर हैं तो ये तीन, भाई जब ए बराबर तो ये भी ए स्क्वायर कर दो, ये भी ए स्क्वायर हो गया, ये भी ए स्क्वायर, तो पांच चार नौ तीन बारह, यानी बारह ए स्क्वायर, और ए की वैल्यू पांच है तो बारह गुणे पांच का स्क्वायर पच्चीस, तीन सौ आंसर। कैसा लग रहा है? बोलो बोलो, टेल टेल। बड़े बड़े क्वेश्चनों को यूं ही निपटा दिए जा रहे हैं, और ये तभी समझ में आएगा जब वास्तव में आप कहोगे सर हमसे मेहनत हो रही है। हार्ड कुछ नहीं होता दोस्त, सॉल्व करने से होता है, करने से होता है। आप लाइव देखिए हमारे साथ, इतिहास गवाह है, युगों युगों तक आपको ये प्यारे सॉल्यूशन मजे आएंगे। तो इसी का नाम है Algebra. और Algebra क्या होता है, ये एक ऐसा टॉपिक है किसी भी एग्जाम में कुछ भी पूछ देता है, इसका कोई रोल नहीं है। अब एसएससी में railway, railway में एसएससी, दुनिया भर के वैकेंसी। अभी देखो एमपी पुलिस में, देखो एमपी पुलिस में ये क्वेश्चन पूछा गया, एसएससी, एसएससी का ये क्वेश्चन है, इस टाइप से पूछा गया, समझ गए ना। तो ये Algebra एक ऐसा टॉपिक है किसी भी एग्जाम में कुछ भी पूछ दे। अब जैसे ये क्वेश्चन है, आप देखना x plus y upon z बराबर दो, हम जनरल सॉल्व ही नहीं करेंगे। आप यहां देखो, यहां देखो दो वेरिएबल को सेम मत लेना, बस इतना ध्यान रखना भाई। दो वेरिएबल को सेम लोगे तो हर में जीरो हो जाएगा। भाई अगर मैंने x को दो, y को दो और z को दो तो दो वेरिएबल जीरो हो जाएंगे। काहे लो, x को तीन ले लो, एक हा एक ले लो, एक हा दो ले लो, बाकी अपने मन से पलटते जाओ। याद रहे कि चार बटा दो तभी दो आ रहा है। अब जो वैल्यू हमने मानी उठा के वही रख दो, आपकी इच्छा तो बदल दो। वन, एक में से दो गया तो माइनस वन, एक्स तीन है, तीन में से दो गया एक आया, मतलब माइनस वन प्लस तीन बराबर दो। इससे फास्ट सोल्यूशन होता ही नहीं। कैसा लगा? पूछ रहा है इंडिया आपसे, पूछ रहा है इंडिया। दोस्तों ये वो सोल्यूशन है जो आपकी जिंदगी बदल सकते हैं। सर पांच कैसे आया? अरे देवता, ए बराबर बी है प्रभु, यहां पड़ोसी रखेगा क्या? ए प्लस बी बराबर दस। अरे देवता कैसे कह देते हो? टू ए बराबर दस के, ए बराबर पांच के, बोलो बोलो टेल टेल। कब सीखेगे हैं? अब जैसे ये खतरनाक क्वेश्चन की श्रेणी में आते हैं, जब बच्चा इसको ईमानदारी सॉल्व करता है तो उसको याद आता है कि सर कैसे होगा, देख लो देख लो। और अगर ये क्वेश्चन आपके पेपर में आ गया, वाह दिस से कोलावरी हो जाएगा। समझ गया, समझो। अब Prakash Sir स्टूडेंट तो हमने बताया, देखो जब कुछ नहीं, देखो ऑप्शन सारे रियल नंबर हैं, वेरिएबल निपटाना चालू करो। अगर p बराबर जीरो किया, ये निपट गया, ये निपट गया, पहले बोलो हाँ। P क्यूब आर क्यूब बराबर चार, कभी आ ही नहीं सकता, हम क्या रख दें, एक और निपटा दो, q बराबर भी जीरो रख दो, तो आर क्यूब बराबर चार, कैसा लग रहा है? अब देखो हमने निपटाया किसको, P और Q को, तो P और Q निपटाया यानी C बराबर जीरो, तो C बराबर जीरो से ये दोनों निपट गए, और क्या, सीधी सी बात, निपट गए तो निपट गए। और फिर क्या, P निपटाया, P निपटाया, Q निपटाया, मतलब A बराबर आर के और B बराबर आर के, यहां रख दो R cube plus R cube यानी टू आर क्यूब, और आर क्यूब की वैल्यू क्या है, चार है, चार दूना आठ। कैसा लगा? अब बोलो बोलो बोलो। तो जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा। दोस्तों अच्छे से सीखेंगे तभी आपको खुशी मिलेगी, ठीक है, हर एक क्वेश्चन में। अब बताओ, आप बताएं, ईमानदारी से करोगे ना, छोड़ आओगे पेपर में, छोड़, इसी का नाम Algebra है। मैंने बताया ना, आज का सेशन सभी एग्जाम के लिए वेरी वेरी हेल्पफुल है। पढ़ने वाला चाहिए, बस पढ़ने वाला चाहिए। और ये का, अब देखो इसको करना पड़ेगा। सर क्या करें, देखो या तो आप र-, आपके टीचर ने आपको कोई वैल्यू सिखाई हो, याद कराई हो, भाई यहां पर जैसे हमने ए की वैल्यू मान ली, पहले समझो ए की मान ली, तो अब बी निकल आएगा, बी की रखी, बी की रखी, पहले समझना मेरी बात को, बी की वैल्यू रखी तो फिर सी आ जाएगा। तो अब जो हम यहां सी रखेंगे क्या वो ए के बराबर आएगा? कह नहीं सकते ना मेरे भाई, बता दो, कह सकते हो तो बता दो। तो कह तो सकते नहीं कि सर ऐसा नहीं तो ऐसा हो जाए, या।
सोचो कौन सी वैल्यू रखें। अब कोई कहेगा सर ए बराबर दो रख लो, ए बराबर वन रख लो। वन रखेंगे तो यहां जीरो तो बी जीरो हो जाएगा, यहां से इंफिनिटी खेला खत्म हो जाएगा। अगर हम टू रखते हैं तो यहां से थ्री बाई टू बी आएगा, तो यहां से थ्री बाई टू और ये घटेगा, सी अपने आप कुछ आएगा, वहां रखेंगे कभी ए के बराबर टू बनेगा नहीं। तो ऐसे क्वेश्चनों में क्या होता है, खेला होता है। यानी अब ये ईमानदारी से खेला जाएगा, क्या जाएगा, खेला जाएगा, ईमानदारी के साथ क्या खेला जाएगा, बेईमानी की जाए क्या कुछ, पर वो जीरो जीरो नहीं, ना ना सॉल्व करो। देखो अब मान लो हम ये कहते हैं कि ये साइक्लिक है, ए की जगह बी आ रहा है, बी की जगह सी आ रहा है, सी की जगह ए आ रहा है, तो ये तो बिल्कुल सही है। तो ऊपर हो जाएगा थ्री अपॉन ए स्क्वायर, अब ए स्क्वायर तो ए तो ए कट जाएगा तो माइनस का वन बाई ए लोगे जीरो के बराबर, तो फिर जीरो तो ऑप्शन में नहीं ना, नहीं। ईमानदारी, थोड़ा सा बच्चों को लगेगा ये क्वेश्चन बड़ा है तो भैया क्या करें, मजबूरी है, काला जादू लगा तो दो आंसर, पर ईमानदारी से बताना पड़ेगा। देखो पहली इक्वेशन को देखेंगे तो क्या मैं पहली इक्वेशन को a माइनस बी बराबर वन बाई ए लिख सकता हूं, विचार करना। दूसरी इक्वेशन को क्या मैं b माइनस सी बराबर वन बाई बी लिख सकता हूं, विचार करना। तीसरे को देखो c माइनस ए बराबर वन बाई सी लिख सकता हूं, विचार करना। यहां देख रहे होंगे ए बी का नीचे इंटू है, यानी इन दोनों का इंटू करेंगे, यानी one upon A upon B लिखेंगे, तो यहां पर हो जाएगा a minus B, B minus C. फिर बी और सी वाला खेला करेंगे इन दोनों का, तो वन बाई बी सी हो जाएगा। अब सब क्वेश्चन में काले जादू नहीं चलते हैं, अब हो सकता होगा इसका, तो वो बात की बात है। सी और ए, तो ए माइनस बी और सी माइनस नहीं, सी और ए वाला, तो ये ऊपर हो जाएगा सी माइनस ए और ए माइनस बी। अब इसकी वैल्यू इसके टर्म्स में आ गई, इंटू इंटू कर लो मेरे भाई, अब मजबूरी है, मैं क्या करूं बताओ, गुणा कर लो ए स्क्वायर, अच्छा ए बी माइनस का A C minus minus plus B square minus का बी सी कर लेते हैं मेरे भाई, बी सी माइनस का बी ए माइनस का C square minus minus C A plus का सी ए माइनस का C B minus minus plus नहीं।
माइनस का A square minus minus plus, इसमें कट जाएंगे। देखो दो चार बार पेन चलाना पड़ता है कभी कभी, ये भी याद रखना। ये माइनस का ए सी है, प्लस का ए सी गया, माइनस का बी सी है, प्लस का बी सी, ये कटा। आप देखोगे सही से, सही से देखोगे, अच्छा यहां पर ये माइनस में आएगा, ठीक है, अरे इन दोनों का गुणा माइनस में होगा। तो अब देखो ए बी, ए बी से एक second, minus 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 A, ये पॉजिटिव, दो माइनस, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, अब सही है, ठीक है। तो ए बी, ए बी कटा, बी सी प्लस का है, एक माइनस का बी सी ढूंढो, यहां से बी सी कहां आ गया। दोस्तों एक बात याद रखो, कभी-कभी क्या होता है कि भावनाओं में जब टीचर बहा होता है तो उससे गलतियां होती हैं, जो कि आपके सामने लाइव है, ठीक है। यानी इनको लिखने में कुछ ना कुछ हमने मिस्टेक की है, थोड़ा सा समय दीजिएगा, डरिएगा नहीं। ए माइनस बी बराबर one by A, B minus C one by B, B minus C one by B, ठीक है, C minus A one by C, ठीक है, ए बी तो A minus B, B minus C, ठीक है, A minus B, B minus C, B C, B C C A, ठीक है, सी ए ए बी, ये भी सही है, ठीक है। अब इनके इनटू में देखें, ए बी, ए बी माइनस का ए सी माइनस का B square minus minus plus, B C S A minus का बी ए, ये बी सी कट नहीं रहा, चलो अच्छा ना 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 सही लिखा था यार, क्या हो रहा है मेरे साथ दया, ये सही लिखा था, ठीक है।
इसमें जो गलती होगी, यही लिखा था ना पहले, हाँ पहले यही लिखा था, जो भी गलती होगी उसे सही किया जाएगा काले से। पहले समझो, ये plus A B A C, कभी कभी ये होता है ए सी माइनस का बी स्क्वायर, तो ये बी स्क्वायर है आपको दिखेगा, ये माइनस का बी, ठीक है, ये चीज हो गई माइनस माइनस प्लस, ठीक है। एक सेकेंड देखो, ये बी सी ये कटेगा, ओके सही है, ये इससे कटेगा, इससे ये कटेगा। ध्यान देना मेरे प्यारे दोस्तों, तो देखा जाए A B plus B C plus C A minus का बी स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर प्लस का ए स्क्वायर आ गया, बोलो हाँ। अब एक चीज और देखिए, मगर प्यार से, मगर प्यार से सर क्या चीज देखना है, देखो अगर इसी इक्वेशन में हम ए का इंटू कर दें तो ए स्क्वायर माइनस का ए बी बराबर वन हो जाएगा, यहां कर दोगे तो B square minus B C बराबर वन हो जाएगा, सी स्क्वायर माइनस का ए सी बराबर वन हो जाएगा। अब आप खुद देखो, यहां पर वैल्यू पे आ जाओ, अगर मैं माइनस का सिंबल कॉमन ले लेता हूं, पहले समझो दोनों से माइनस, मतलब ये सारे निगेटिव हो जाएंगे, ये पॉजिटिव, तो अगर देखा जाए तो B square minus B square minus B C हो जाएगा, C square minus C square minus का ए सी हो जाएगा और ए स्क्वायर माइनस का ए बी हो जाएगा। देखा जाए इन सारी पोजीशन की वैल्यू वन वन है और बाहर माइनस है, यानी माइनस का थ्री आंसर आएगा। इस क्वेश्चन का आंसर माइनस का थ्री हो जाएगा। ये इसका प्रॉपर सोल्यूशन है, ये बात हमेशा याद रखना, ठीक है। चलिए, एक बच्चा कहता है सर तुक्का लगाने से कोई फायदा नहीं। देखिए एक बात समझो मेरे देवता, एक बच्चा उसका कमेंट का रिप्लाई देना पड़ेगा। बच्चा अगर आप गलती से सही टीचरों से पढ़ते होंगे कभी ना कभी ये ऐसे ही सॉल्व होते हैं, ठीक है, इनको जनरल मेथड से नहीं करता कोई भी। अब यहां पर जब हम आते हैं तो यहां पर देखा साइक्लिक तो लगा दे रहे, पर हम अगर ए बी सी की कोई वैल्यू एज्यूम करते हैं वो फिट नहीं बैठती, तीनों में फिट नहीं बैठ रही है, क्योंकि नीचे माइनस का वन बाई ए है। अगर ऐसा ना होता तो हम इस क्वेश्चन को तेजी से उड़ा देते, समझ गए प्रभु। इसलिए पूरा का पूरा प्रॉपर सही से सॉल्व किया जाता है।
याद रहे हर जगह शॉर्टकट नहीं। अब जैसे ये क्वेश्चन है, पहले समझो देवताओं, अब इस क्वेश्चन में देखा जाए तो आप शॉर्टकट भी लगा सकते हो और लॉन्ग कट भी, पर देखो शॉर्टकट लगाओगे तो चारों ऑप्शन को सेट भी करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि चारों ऑप्शंस को आप छोड़ बैठोगे। मान लो आपने ए की कोई वैल्यू एज्यूम कर ली, बी की कोई एज्यूम कर ली, तो फिर चारों ऑप्शन में वो रखना भी तो पड़ेगा, ऐसा तो है नहीं कि नहीं रखना पड़ेगा। इसलिए ठंडक से इसको सॉल्व करना सीख लो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज की डेट में। लोग इस क्वेश्चन का शॉर्टकट चाहिए तो देखिए प्रकाश हाईटेक, कुछ नहीं करना है, एक प्यारा सा सिर्फ एलसीएम लेना है। तो ऊपर वाले में एलसीएम लोगे तो ये बी एक्स आ जाएगा, ए वाई आ जाएगा, बराबर थ्री ए बी के आ जाएगा। और यहां पर भी एक एलसीएम ले लो तो ये ए एक्स हो जाएगा, ए एक्स हो जाएगा माइनस का बी वाई बराबर नाइन ए बी। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, थ्री ए बी का डबल ही तो ये होता है, मतलब तीन गुना ही होता है कि नहीं होता? यानी इस वैल्यू में तीन का गुणा करो और इसमें तीन का गुणा करो, तो ऐसा करने से ये वैल्यू बराबर हो गई कि नहीं हो गई? विचार करना मेरे प्यारे दोस्तों, ये दोनों बराबर हो गया कि नहीं हो गया? तो आप कहोगे हां सर ये तो बराबर हो गया, बस मुद्दा खत्म। इन दोनों को देखो तो x कॉमन ले लो, a माइनस का थ्री बी हो गया, ये दोनों इधर आए, ये दोनों इधर आए, तो y कॉमन ले लो तो थ्री ए प्लस बी हो गया। और दोस्तों x अपॉन वाई बराबर, गौर से देखिए, गौर से देखिए, खुशी तो मिल रही होगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर में, क्योंकि बच्चा एक्स वाई जेड निकालने के चक्कर में पड़ेगा और आंसर आ जाएगा। अब मुद्दा है कि सर ऑप्शन तो कोनो मैच नहीं कर रहा, नहीं कर रहा पहला वाला वो आगे पीछे लिखा है, वही मैं सोचूं कि मैच नहीं कर रहा है। देखो a minus three B, A minus three B, अब ये थ्री ए और आगे पीछे लिख लेते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कैसा लगा? तो अच्छे अच्छे तरीकों को सीखना है तभी तो आगे जाओगे। बोलो बोलो। देखिए ऐसा नहीं कि सब जगह आप ट्रिक लगाइए, कुछ क्वेश्चन में अब इसमें ये ट्रिक है कि इसका तीन गुना ही ये था, तो फालतू में आप दुनिया भर का सॉल्व करो, समझ गए? बढ़िया क्वेश्चन दोस्तों, ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। जब भी एग्जाम में आएगा है तो छोटा पर टेंशन दे के जाएगा, यानी स्टार वाला क्वेश्चन है, समझो। अच्छा क्वेश्चन है, अंधी लगनी नहीं, लगाओगे तो भी नहीं लगेगी, ये भी मैटर है। अंधी लगनी नहीं और लगाओगे तो भी नहीं लगेगी।
क्या किया जाए, देखो a plus one by A का होल स्क्वायर ये है, माइनस का two a minus one by A ऐसे लिखा है, बराबर बारह लिखा है। ये चीज क्वेश्चन में लिखा हुआ आपको भी दिख रहा होगा। अच्छा, मैं आपसे एक पूछना चाहता हूं, अगर a plus one by A बराबर मतलब ये ऐसे लिखा है तो क्या मैं इसी चीज को ऐसे लिख सकता हूं? एक बार मेरी बात को विचार करना, इसका होल स्क्वायर खोलना, माइनस का टू आएगा, प्लस का फोर आएगा, तो फिर प्लस का टू आ जाएगा, मतलब ये ऐसे ही लिखा जाएगा। सर हम नहीं मानेंगे, आप चाहे जो कर लो, तो हम आपको याद दिलाते हैं कि x प्लस वाई का whole square x minus y का होल स्क्वायर फोर एक्स वाई के होता है कि नहीं होता? तो आप कहोगे हाँ। तो आप गौर से देखो कि ये x प्लस वाई का होल स्क्वायर बराबर x माइनस वाई के होल स्क्वायर और फोर एक्स वाई की होगा कि नहीं। गौर से इस चीज को देखना, समझ जाओगे। अगर नहीं समझ में आ रहा तो स्वयं जिम्मेदार हो, इसका मतलब आप पढ़ाई सही से नहीं कर रहे हैं। इसकी जगह अब हम रिप्लेस कर देंगे। भैया बढ़िया सीखने पड़ते हैं अच्छे क्वेश्चन, अब टाइम पास तो कर नहीं रहा हूं मैं। अच्छा, उसका दो यहां लिख देना हूं गुणा बराबर बारह के। देखा ये जाए a minus one by A को आप कुछ भी मान लो, मान लो p मान लिया, तो ये p का स्क्वायर हो गया, p का स्क्वायर हो गया, सीधी सी बात है, ये p का स्क्वायर हो गया, या ऐसा समझ लो, हाँ स्क्वायर हो गया, माइनस का ये टू पी हो गया, और बारह में से चार गया तो ये माइनस का आठ बराबर जीरो। अब इसके दो फैक्टर आएंगे, माइनस माइनस है तो प्लस माइनस दो फैक्टर, आठ है तो चार दूना आठ, एक चार आएगा एक दो आएगा, ठीक है। यानी, यानी मेरे प्यारे दोस्तों जबरदस्त क्वेश्चन है ये। तो यहां से हमें दो वैल्यू प्राप्त हो गई p की, किसकी प्राप्त हुई, p की, और p बराबर दिस वन है, यानी a minus one by A बराबर एक चार आएगा और एक आएगा a माइनस ए बराबर माइनस का टू, ठीक है। बात को समझो, ये दो वैल्यू आएंगी। हमसे कह रहा है कि Prakash sir a का मान बताइए, बताएंगे, इसका एलसीएम लेंगे, ए स्क्वायर यहां फोर तो यहां माइनस का फोर ए हो गया, प्लस वन बराबर जीरो। यहां पर भी आ जाओ, ए स्क्वायर प्लस का टू ए माइनस वन बराबर जीरो। इसमें श्रीधराचार्य जी का फॉर्मूला माइनस का b plus minus B square minus का four A C upon two A लगेगा। तो यहां से जब हम ए निकालेंगे तो minus minus plus, plus minus under root चार का स्क्वायर सोलह माइनस का चार बाई टू, तो ये अंडर रूट बारह हुआ, कोई भी ऑप्शंस मैच नहीं कर रहा है, यानी नन ऑफ दिस। यहां से भी देख लेते हैं, माइनस का वन पहले रखोगे, माइनस का, हाँ माइनस का टू ऐसे आएगा, प्लस माइनस दो का स्क्वायर चार और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस अपॉन टू। यहां से भी ऐसा कुछ नहीं आ रहा है। तो ये एक प्यारा क्वेश्चन है जिसका आंसर नन ऑफ दीज आएगा, कोई भी ऑप्शंस मैच नहीं करेगा। एक बच्चा कहता है रजनीश नाम का खुद ही खुद पढ़ते रहो, हे देवता का टू जी ओ का आए कि बिल्कुल ही नहीं समझ में आता। प्रभु जब इतने पढ़ा चुके हैं तब ये कराया जा रहा है, अब हम जो पढ़ रहे हैं अब तो वो खुद ही करना है। अब इसमें बताओ इसमें कौन सा लगाएं, श्रीधराचार्य जी का हम बताएं कि ये होता है। अरे बच्चा सामने फॉर्मूला लिखा है, कब बड़े होगे, ग्रो अप कब होगा मेरे भाई, पेपर होने के बाद होता है तुम्हारा ग्रो अप, हम सम, हम बता रहे हैं सही से। प्रभु अब इसमें भी बताना पड़ेगा वो टीचरों के तरीके, कोई फायदा नहीं, जो बता रहे हैं बस वही है जो लिखते जा रहे हैं, समझ गए देवता। और श्रीधराचार्य जी का फॉर्मूला लिख दिया, आप खुद बैठ के लगाओ, इसमें कौन सा टीचर क्या कर लेगा बता दो, कभी तो सोचा करो। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके सामने, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आएंगे तो वास्तव में एक टफ क्वेश्चन की श्रेणी में होता है और आज की डेट में ऐसे क्वेश्चन जब आते हैं तो परेशान कर दिया जाता है। देखो बहुत अच्छे से, अब कह दो इसमें देखो एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर फोर एक्स, अब कह दो सर खुद ही खुद तो लिख दिए, अरे देवता अब देख लो इसको साथ में लिया इधर भेज दिया। अब ये बताएं एक्स से भाग दोगे, यहां कोई दिक्कत नहीं। ये क्वेश्चन क्यों अच्छा है, क्योंकि देखन में कुछ और है, करण में कुछ और है, मैटर, इसीलिए ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपको हिंट देता हूं, इन दोनों को साथ लेना पड़ेगा, इन दोनों को साथ लेना पड़ेगा, यही इसकी हिंट है और इसी से ही होगा। यानी x की पावर पांच कॉमन लोगे तो ये x की पावर चार माइनस एक सौ चौरानवे हो जाएगा। इनमें आ जाओगे तो x क्यूब कॉमन लोगे तो ये x की पावर फोर माइनस एक सौ चौरानवे हो जाएगा। अब कह दो सर खुद ही खुद तो पढ़ लिए तो बता दो हम क्या कर दे, ये भी है ना, खुद ही खुद तो पढ़ लिए तो सर क्या कर लें, हवन करेंगे। अब जैसे x square plus one by x square चाहिए तो हम जानते हैं अगर ये a होता है तो ये जो वैल्यू होती है ये value a square minus two, चार का स्क्वायर सोलह माइनस दो चौदह। अब यहां से जब चार पावर की ओर जाओगे तो यही होता है जो नियम ऊपर के लिए चौदह का स्क्वायर माइनस दो one ninety six minus दो वन नाइनटी फोर, एक सौ चौरानवे आ गया और यहां पर भी बच्चा एक सौ चौरानवे, इसीलिए ये क्वेश्चन स्टार वाला है, यानी नौकरी तय करता है, समझ गए। अब एक चीज देखो कि कैसे किया जाए। अब इसमें वन बाई एक्स की पावर फोर ऐसे रखो, एक सौ चौरानवे, अच्छा।
इसको यहां ले आओ इसके साथ, तो अब x की पावर फोर माइनस एक सौ चौरानवे ऐसे बराबर माइनस का ये चीज, समझ रहे हो ना, इसकी जगह अब ये आ गया। तो यहां पर x की पावर पांच लिखा हुआ है तो पांच ऐसे लिखो, माइनस का वन बाई एक्स की पावर फोर, सेम चीज एक्स क्यूब। अब, अब कहते हो सर यहां पर खुद ही खुद पढ़ ले रहे हो, अब बताओ हम क्या कर ले, बता दो, बताओ हम क्या कर ले आए। अरे प्रभु, इसमें खुद ही खुद पढ़ना नहीं होता, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों, बढ़िया क्वेश्चन है, जिंदगी बदलने वाला। ये आ जाएगा माइनस का x और ये जो हो जाएगा ये माइनस का one by x, minus common ले लोगे तो x plus one by x, और x plus one by x की वैल्यू क्या है, चार है, यानी इसका आंसर माइनस का चार आएगा। कैसा लगा? तो ऐसे क्वेश्चनों को हमें सीखना चाहिए, ठीक है। अब ये नहीं कि जो है वही कर लो, बढ़िया से सीखो और अच्छे से जानो। तो बढ़िया क्वेश्चन है बच्चा, इसको जब आप गूगल में सर्च करेंगे तो आपको एहसास होगा कि ये बहुत से एग्जाम में जब आया है हवा नहीं लगी बच्चों को। काहे नहीं सर, हवा काहे नहीं लगी? बच्चा यही करता रहा, x square minus four x plus one बराबर जीरो, श्रीधराचार्य जी का फॉर्मूला लगाता रहा। अब वहां से एक्स आया, अब इतनी पावर को कहां से सॉल्व होगा? विचार करना मेरे भाई मेरे बातों को। फिर या तो वो ट्वेल्थ क्लास आईआईटी का बच्चा हो, ठीक है, कि एक्सपोनेंशियल कॉस उसमें कर डाले, ठीक है। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है मेरे भाई, आप लोग क्या मजाक समझ रखे हो? एक बार सर्च करना, क्लास खत्म होने के बाद इस क्वेश्चन को हजारों ब्लॉग मिल जाएंगे यूट्यूब के अंदर, समझे, ब्लॉग जिसे कहते हैं, मतलब गूगल में सर्च करोगे जब, मजाक लियो, चलो कोई बात नहीं, पढ़ाएंगे मगर प्यार से। कहता है X Y and Z all positive number, ये सारे के सारे पॉजिटिव। यहां थ्री की पावर एक्स ऐसे और यहां नाइन लिखा है, यानी थ्री का स्क्वायर होल पावर वाई, तो थ्री की पावर एक्स और थ्री की पावर टू वाई, इसका मतलब सेम बेस है, यानी एक्स बड़े भैया हैं टू वाई के, पहले बोलो हाँ। और फिर देखो टू की पावर वाई ग्रेटर चार की पावर जेड, तो टू की पावर टू जेड, यानी सेम बेस है, सेम बेस है, तो वाई बड़े भैया हैं टू जेड के, तो मुद्दा खत्म हो गया, एक्स बड़े हैं वाई से, वाई बड़े हैं जेड से। भाई सीधी बात, एक्स दो गुना वाई से बड़ा है और वाई दो गुना जेड से बड़ा है, तो सीधी सी बात है ये रिजल्ट आएगा।
चलिए प्यारे दोस्तों, अच्छे से सीखो और चीजों को जानो, ठीक है। हर एक एग्जाम आपको हम बता दें आज की डेट में क्या है, आज बिल्कुल सही बता दे रहे हैं। देखो पहले क्या होता था, एग्जाम दो ही चार सेट होते थे, आज की डेट में हर एक एग्जाम में भर भर के पेपर आते हैं, सेट जिसे कहते हैं। और शुरुआत के सेट वो आसान रहते हैं और बीच में ऐसे सेट आ जाते हैं एक आध पेपर में कि आसान क्वेश्चन, जैसे ये वाला क्वेश्चन था किसी बच्चे का पेपर, जिस सन में ये क्वेश्चन जिस एग्जाम में आया उस सन में बता दें बच्चों का पेपर खराब करने के लिए आया। बच्चा सोचे आए और ईगो में लेकर जूझ गया, सॉल्व नहीं हुआ। ये बाद में सॉल्यूशन आए हैं मार्केट में, मैं बता रहा हूं। नया क्वेश्चन जब भी पेपर में आता है एक लेवल का होता है, जब होता नहीं है, ठीक है, समझ गए। वो तो बाद में टीचर सॉल्यूशन बनाते हैं तब आते हैं। मेरे भाई मेरी बात को मानो, अब ये नए प्रचलन के क्वेश्चन आना चालू हो गए मार्केट में। अब ऐसे क्वेश्चन अगर आ गए तो बड़ा मुद्दा है। कहता है x बराबर वन बाई एट तो निम्नलिखित में से किसका मान सबसे बड़ा होगा, किसका मान सबसे बड़ा होगा। तो यहां आप देखो x बराबर वन बाई एट तो ये एक बटा सोलह हो गया, वन बाई एट रखोगे तो ये टू रूट टू हो गया, ठीक है, वन बाई एट रखोगे तो एक बटा चौसठ, ये तो ये आठ हो गया, तो ऑप्शन से ही होगा, ये आंसर आएगा, ठीक है भाई। x की जगह वन बाई एट रखोगे तो रिवर्स आठ बड़ा होता है, बाकी सब में टुकड़े हो रहे हैं। कैसा लगा दोस्तों? प्यारा क्वेश्चन है, प्यारा क्वेश्चन है, टफ नहीं, प्यारा है। देखो कैसे कैसे, देखो a माइनस वन बराबर टू की पावर p, किसी को कोई आपत्ति बिल्कुल नहीं होगा, हो ही नहीं सकता आपत्ति। और b बराबर वन, चलो लिख देता हूं, कल को कोई ये कह दे सर बहुत ज्यादा शॉर्टकट मारते हो, क्या किसी को कोई आपत्ति? तो किसी को आपत्ति नहीं। हमसे कह रहा बी का मान बताओ, <laughs> बी का मान देखो टू पी प्लस वन, ये तो ऑलरेडी ए दिया गया है, हाँ तो ए ऐसे चिपका दो और नीचे टू पी तो ये ए माइनस वन। कैसा लगा बोलो बोलो, 259 का आंसर कैसा लगा, कैसा लगा? एक बच्चा कह रहा तुक्का लगा के चले आएंगे, निगेटिव मार्किंग भी होती है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है कि हर साल किसी ना किसी एग्जाम में ये आना निश्चित है। इसे आज तक कोई रोक ही नहीं पाया। इस पैटर्न के कई क्वेश्चन समाज में, और कुछ नहीं फर्जी है।
फर्जी है, कहता है if x plus y plus z बराबर जीरो, तो इसमें क्या करो, देखो एक दो अपने मन से कोई वैल्यू मान लो, देखो अपने मन से कोई वैल्यू मान लो, मान लो मैंने x बराबर वन मान लिया, y बराबर वन मान लिया, z बराबर माइनस टू मान लिया। आप कह रहे हो सर आप आपकी वैल्यू हम नहीं रखेंगे, तो x बराबर जीरो रख दो, y बराबर वन रख दो, z बराबर माइनस वन रख दो। सर हम ये भी रखेंगे तो x, जो तुम्हारी श्रद्धा हो, याद रहे तीनों का योग जीरो होना चाहिए और जो डिनोमिनेटर है does not equal to zero. मतलब अब ये नहीं कि सर श्रद्धा तो बोल दिया, सर अब x भी जीरो रखेंगे, y भी जीरो रखेंगे, z भी जीरो रखेंगे, फिर तो श्रद्धा ही हो जाएगा ना मुद्दा, समझ गए। चलो हम क्या करते हैं, हम ये रख देते हैं, आप ऊपर वाली घर में रख लेना। अगर मैंने x को जीरो किया तो ये निपट गया, ये निपट गया, y को वन रखा तो ये थ्री वाई हो गया, ये z one हो गया, नीचे टू हो गया, यानी two is the right answer. आपको अगर मेरी वैल्यू से तकलीफ है तो आप ये ऊपर वाली रख दो, चलो दूसरा रख देते हैं भाई कलर बदल के। हाँ, और कोई तकलीफ है तो अपनी श्रद्धा अनुसार y की वैल्यू वन, थ्री वन, दो का स्क्वायर चार, नीचे आ जाओ टू वाई, तो टू ऐसे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, आठ बटा चार तो भी दो। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चले बढ़िया से सीखिए, हमारे साथ सीखिए। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बता दें, ये रेशियो का क्वेश्चन है और आजकल क्या है देखिए ये रेशियो में पाया जाता है, टाइम एंड वर्क चैप्टर में पाया जाता है, समझ रहे हो। और कुछ नहीं फर्जी है। देखो a plus B upon C बराबर छह बटा पांच और b plus C upon A बराबर नौ बटा दो। करना क्या है उसको जानो प्यारे दोस्तों, इन दोनों का योग ग्यारह होगा, इन दोनों का योग ग्यारह होगा। जब ग्यारह ग्यारह है तो कोई मुद्दा ही नहीं, क्योंकि ए बी सी ग्यारह ग्यारह। हाँ अगर अलग अलग होता तो फिर से एक एलसीएम लेते, फिर इंटू करके करते, अब कोई मुद्दा ही नहीं। अब a plus C upon B चाहिए, a की वैल्यू दो, b की c की वैल्यू पांच, ऊपर सात हो गया, टोटल ग्यारह है तो सात बटा चार। कैसा लगा बोलो बोलो। चलिए बढ़िया क्वेश्चन है दो सौ इकसठ के बाद। प्यारे दोस्तों जबरदस्त क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को आप विद इन 5 मिनट जनरल मेथड से सॉल्व नहीं कर सकते। तरीका समझो, क्या सारे ऑप्शंस रियल नंबर हैं और ये एक्स वाई जेड, ये भी x, x one, x two, x two, तो ऐसा करो पहले एक्स वन बराबर जीरो कर दो, ये जीरो हुआ, ये निपट गया, ये खत्म। मतलब यहां से आया चार plus x one plus x two बराबर शून्य। अब या तो आप एक्स वन एक्स टू की कोई वैल्यू मान लो, भाई एक्स वन माइनस वन मान लिया, एक्स टू माइनस थ्री मान लिया तो जीरो होता है, या ऐसा करो फिर से एक वेरिएबल निपटा दो, फिर से निपटा दो। अच्छा ये एक्स टू और एक्स थ्री है, सॉरी एक्स वन तो जीरो माना, चलो फिर से एक निपटा दो, यानी एक्स टू बराबर जीरो, यानी एक्स थ्री बराबर माइनस के चार, माइनस के चार। अब दो हमने दो वेरिएबल निपटा दिए, यानी एक्स वन निपटा दिए तो इसकी वैल्यू एक बटा दो, एक्स टू निपटा दिया यानी ये भी एक बटा दो, और यहां एक्स थ्री माइनस का चार आया तो दो में से माइनस चार गया तो माइनस का एक बटा दो, काट दो, आंसर एक बटा दो। अगर आप नहीं निपटाना चाहते सर हम नहीं निपटाएंगे तो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, जैसे चार plus x two plus x three बराबर जीरो, तो इसको हमने माइनस का वन लिया, इसको माइनस तीन लिया, भाई अलग अलग। तो आप पहले में रखोगे तो पहले में तो एक बटा दो ही है क्योंकि एक्स वन जीरो है, दूसरे में एक्स टू माइनस वन तो ये वन हो गया, तीसरे में एक्स थ्री माइनस थ्री तो ये माइनस का वन हो गया, तो भी ये दोनों निपट गए एक बटा दो। बाकी जिसकी जो श्रद्धा है वो रखो, याद रखना तीनों का योग शून्य होना चाहिए, तीनों का योग शून्य होना चाहिए। चले, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आज की डेट में ये क्वेश्चन है, बहुत अच्छा, मतलब वैसे सारे इंपॉर्टेंट ही पढ़ा रहे हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये क्वेश्चन जब से टीसीएस कंपनी आई किसी ना किसी एग्जाम में पूछ ही लेती है और बच्चा परेशान हो जाता है। देखो इसमें याद करना है आपको, x की power four, x square y square, y की पावर फोर बराबर जो होता है वो x square plus x y y square के होता है, साथ ही साथ x square minus x y y square के होता है। ये याद रखना है, तभी आपका आंसर आएगा। अब कोई दिक्कत नहीं, इसकी वैल्यू हमका इक्कीस बटा दो सौ छप्पन दे दी गई, इसकी वैल्यू तीन बटा सोलह दे दी गई, एक हेर वैल्यू चाहिए, टफ नहीं होता। अगर आपको ये फॉर्मूला याद है तो फर्जी क्वेश्चन है। सोलह से सोलह बार में गया, तीन से ये सात बार में गया, यानी x square minus x y plus y square बराबर सात बटा सोलह। और देखा जाए एक हेर वैल्यू हमका दी गई है x square plus x y plus y square, जो कि किसके दिया गया, तीन बटा सोलह के।
दोस्तों जोड़ोगे तो ये निपट जाएगा, दो बार x square plus y square, सात तीन दस बटा सोलह, यानी पांच बटा आठ आंसर आएगा। The right answer of this question five by eight, कितना? पांच बटा आठ। कैसा लगा? ठीक है, दो सौ इकसठ। अरे मेरे भाई ये तो टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन, इसमें कुछ नहीं। जैसे एबीसी है तो इनका योग किया ग्यारह आया, इनका योग किया ग्यारह आया, तो सही है। अब मान लो ऐसा ही क्वेश्चन होता मेरे भाई, जैसे a plus B by C, यहां दो बट नहीं तीन बटा दो लिखा होता, और यहां लिख लो मान लो c plus ए बाई यहां चार बटा तीन लिखा होता। पहले समझो इसमें बदलाव होता कि इसका योग पांच आया, इसका योग सात, तो फिर हम लोग क्या करेंगे, इसका एलसीएम लेंगे पैंतीस, फिर यहां सात का गुणा करते हैं, थोड़ा पढ़ो सही से, और यहां पांच का करेंगे, क्योंकि देखो यहां पर ए बी सी तीनों वेरिएबल है, ए बी सी, तो जो वैल्यू होगी वो समान होगी मेरे भाई। अब देखो यहां से आ जाएगा बी बराबर आ जाएगा पंद्रह, सी बराबर आ जाएगा चौदह, ये उनतीस, तो यानी ए बराबर आएगा छह, क्योंकि तीनों का योग पैंतीस। ये तरीका होता है, रेशियो कभी तो पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो r s aggarwal का बेसिक पढ़ो, पूरा का पूरा यूट्यूब में निःशुल्क पढ़ाया है। बढ़िया क्वेश्चन, टफ नहीं है, सारे क्वेश्चन अच्छे हैं, क्या बात। दोस्तों यहां पर देखा जाए x minus two बराबर रूट थ्री के करना पड़ेगा, यहां चार पावर तक ले जाना है, पहले समझो चार पावर तक ले जाना है, पहले इसका होल स्क्वायर कर दो, होल स्क्वायर करोगे तो ये तीन हो जाएगा, मतलब x square plus four minus का फोर एक्स बराबर तीन, ये उत्थे जाएगा, सीधी सी बात है। तो एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स बराबर माइनस वन, फिर होल स्क्वायर करोगे तो एक्स की पावर फोर, ये हो जाएगा सोलह एक्स स्क्वायर और माइनस का एट एक्स बराबर वन। यही हमें चाहिए, बोलो हाँ, क्योंकि माइनस वन का स्क्वायर तो वन ही होता है ना। दो सौ चौसठ का आंसर यही आएगा, one is the right answer. कैसा लगा? दो सौ पैंसठ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अभी हाल ही में railway में भी पूछा गया, जी हां, और कुछ नहीं है। देखो one plus A, one plus B, one plus C, one plus D का मान चाहिए, कह रहा है ए बी सी डी बराबर दो, सभी को बराबर कर दो, तो बराबर कर दोगे तो ए बराबर वन बाई टू हो जाएगा, बी बराबर वन बाई टू, सी बराबर वन बाई टू और डी बराबर वन बाई टू। सर क्यों? जब बराबर करोगे तभी मैक्सिमम वैल्यू आती है, सभी को जोड़ोगे तो दो ही आएगा। अब यहां करोगे तो देखो ऐसे थ्री बाई टू, क्योंकि एक प्लस आधा, और यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी, तो ये थ्री बाई टू का होल पावर चार, तीन की पावर चार इक्यासी, दो की पावर चार सोलह, इक्यासी बटा सोलह, यही आंसर है। The right answer of this question इक्यासी बटा सोलह। चलिए दोस्तों, ज्यादा नहीं, छह क्वेश्चन और बाकी है, करा के कंप्लीट करेंगे। जैसे ये क्वेश्चन टफ नहीं है, प्यार से पढ़ना होता है बस। देखो आपको हमने कई बार फॉर्मूले बताए हुए हैं, अगर नहीं बताए तो ध्यान देना। जैसे a plus B का होल स्क्वायर और a minus B का होल स्क्वायर, इस समाज को बताया है कि ये होता है। फिर हमने बताया कि a plus B का होल स्क्वायर माइनस का a minus B का होल स्क्वायर, तो ये फोर ए बी होता है। पहले बोलो हाँ। अगर मैं इसी क्वेश्चन में देखूं तो x minus one upon x plus one ऐसे रिवर्स हो जाएगा, तो x plus one upon x minus one. LCM लोगे, चलो मैं लिख देता हूं, वरना तो मैं डायरेक्ट ही मारता था, ये आएगा। तो पहली बात तो एक चीज समझ में आ गई कि ये ऑप्शन नहीं होंगे जिनके नीचे ऐसा है वैसा ही होगा। एक बात को समझो, ये फॉर्मूला जब हम लोग पढ़ते थे तो a plus B पहले होता था, यहां बाद में है, ये एक मुद्दा है, तो माइनस सिंबल लेना पड़ेगा क्योंकि माइनस का फोर ए सी हो जाएगा जब चेंज करेंगे, तो फोर ऐसे ए एक्स है और बी वन है, समझदार है, यानी माइनस का four x upon x square minus one. कैसा लगा भैया? Algebra है प्यारे दोस्तों। इन्हीं क्वेश्चनों को जब सीखेंगे धीरे धीरे करके तब मजा आएगा। क्यों हम आपको करा रहे हैं ये क्वेश्चन, इतना आया है, चाहे railway ले लो चाहे एसएससी, इतना आया इतना आया, कुछ कहने को नहीं, हम तो एक ही करा रहे हैं, भर भर के आया हुआ है। ठीक है, क्या होता है इसमें, जैसे x plus one by x, बिल्कुल रटना है आपको, बराबर रूट थ्री के होता है। तो याद रहे कि x cube बराबर, सॉरी इसमें नहीं, इसके दो लोग होते हैं, एक सेकेंड समझना, इसके दो भाई होते हैं। पहला भाई होता है कि x plus one by x बराबर अगर वन दिख जाए तो x cube बराबर माइनस वन होता है। दूसरा भाई जो दिख जाए वो होता है x plus one by x बराबर रूट थ्री या x square plus one by x square बराबर वन, ऐसे दिखते हैं मेरे भाई। ठीक है, तो इस केस में x की power six is equal to minus one होता है, यानी x की पावर सिक्स प्लस वन बराबर जीरो, यानी इनकी घातों में अगर छह का अंतर है तो जीरो, घातों में छह का अंतर है। देखो यहां से 12 कॉमन ले लो, x की पावर सिक्स प्लस वन, यहां से कछु कॉमन ना लो। आप गौर से देखो ये वैल्यू जीरो और ये वैल्यू जीरो, क्योंकि x की पावर सिक्स प्लस वन बराबर जीरो, यानी इस क्वेश्चन का आंसर जीरो। और इस पैटर्न के बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, समझे कि नहीं समझे? चले चार क्वेश्चन बाकी हैं। प्यारे दोस्तों जबरदस्त क्वेश्चन है, आप लोग इसका सॉल्यूशन ढूंढ लो और कुछ नहीं करना, आप प्यार से देखा जाए, मैं तो आपको कहूंगा सिर्फ कॉन्जुगेट करके ही कर दो, फालतू में दिमाग लगाओ। देखो इसी के कॉन्जुगेट से जो ये लिखा है, चलो मैं यहां लिख देता हूं one plus x plus one minus x, इसी से ही हो जाएगा, काहे को दिमाग लगाओ, इसी के कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे गुणा कर दो। ऐसा करते ही मेरे भाई ऊपर वाला बन गया, मैं लिख देता हूं, ये सारे स्टेप गैप हो जाते हैं। अगर आप देखोगे नीचे a minus b, a plus b, यानी a square minus b square, यानी वन प्लस एक्स ये ऐसे होगा, माइनस में वन माइनस एक्स। देखा जाए माइनस वन से माइनस वन गया, एक्स और माइनस का तो नीचे तो टू एक्स हो गया, ऊपर खोल दो तो one plus x one minus x, और फिर जब इन दोनों का गुणा होगा तो टू ऐसे under root one minus x square, इससे ये गया। अब देख रहे कितना छोटा हो गया दोस्तों, ये आ गया दो, फिर two under root one minus x square, नीचे टू एक्स, दो दो भी काट दो। अब बताओ इससे ज्यादा छोटा क्या होगा? और आपको हम बताएं स्टेप गैप किए जा सकते, ये सब सजाए नहीं जाते, ये चलाया जाता है सीधे। ये पहला स्टेप होता है, ये दूसरा स्टेप होता है, पर हमने करके दिखाया। अब रख दो वैल्यू, रूट थ्री का स्क्वायर तो तीन बटा चार हो जाएगा, यहां रूट थ्री बाई टू ऐसे ही रहेगा। यहां से देखो तो ये चार में से तीन गया एक, एक बटा चार तो बाहर आएगा, एक प्लस एक बटा दो यानी तीन बटा दो root three by two, two से टू कटेगा, तीन बटा रूट थ्री यानी root three is the right answer. आने वाले समय में इसका अलग से चैप्टर होता है, उसे पढ़ाया जाएगा और आपको अच्छा लगेगा, और आपको अच्छा लगेगा। तीन क्वेश्चन और बताने, बढ़िया जहरीला क्वेश्चन। हाँ आज का सेशन ही जहरीला है और जब भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो मजा आता है। टफ नहीं है, टफ की श्रेणी नहीं है, जहरीला इसलिए कि आपको पेन चलाना पड़ेगा। आप सोचते हो कि तुरंत दो सेकंड में आंसर आ जाए, वैसा खेल नहीं है। देखो इसमें करना क्या है, बड़ा सिंपल है, x माइनस टू बराबर क्यूब रूट पांच, कोई दिक्कत किसी को नहीं, बस होल क्यूब करना है और उसी में आप गड़बड़ करोगे और कुछ नहीं है, होल क्यूब करना है। लो ये हो जाएगा ए क्यूब, दो का क्यूब आठ माइनस थ्री ए बी यानी थ्री एक्स इंटू टू और ये एक्स माइनस टू, ये एक्स माइनस टू, ये एक्स माइनस टू, इसी को रखना है। और देखो ये बगल में क्या हो गया, ये पांच हो गया, बस हो गया एक्स क्यूब माइनस आठ गुणा कर लो मेरे भाई, माइनस का six square minus minus plus बारह एक्स बराबर पांच, यानी एक्स क्यूब माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का बारह एक्स और आठ का इधर ले आओ या ऐसे रख लो बराबर तेरह के, कोई दिक्कत नहीं। हमको यहां माइनस का बारह चाहिए तो यहां माइनस बारह कर दो, एक आंसर आएगा 269 का one is the right answer. कैसा लगा दोस्तों? <laughs> ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं। x बराबर तीन रखना है, y बराबर पांच, तीन रखोगे तो नौ, पांच दूना दस, तीन रखोगे तो नौ माइनस पांच यानी उन्नीस बटा चार आंसर। ठोको लाइक बोलो हाँ दोस्तों, करो जरा इसका करके आंसर बताइए 271 नंबर का। चलिए पहले इसका आंसर बताइए सभी लोग। चलिए दोस्तों कोई भी क्वेश्चन आपको बता दें टफ नहीं है, इसी को Algebra बोलते हैं। पर बच्चा डर जाता है कि सर ये क्या, भैया Algebra है। अब देखो, अब यही क्वेश्चन कुछ बच्चे कहेंगे सर हमने लाइफ में क्वेश्चन ही नहीं देखे, ठीक है, अरे देवता ये सब नए क्वेश्चन सीखो। ये ए इनवर्स है तो नीचे आ जाएगा वन बाई ए स्क्वायर, ऊपर बी क्यूब ऐसे, यहां डिवीजन लगा है तो हमने कहा रिवर्स कर दो, तो यहां वन बाई नीचे ए ऐसे, अब बी इनवर्स है तो ऊपर बी हो जाएगा, फिर इंटू, फिर देखो ए स्क्वायर बी की पावर फोर, तो इसको ले आओ बी की पावर फोर नीचे। अब देखो यहां डिवीजन लगा है तो इंटू कर दो तो नीचे आएगा ये पूरा, तो बी स्क्वायर ऐसे, यहां ए इनवर्स तो ए ऊपर चला जाएगा। अब देखो खेला हो बे, खेला हो बे, वन बाई बी स्क्वायर, ये इसका आंसर आएगा। आशा यही है कि आपने सेशन को बहुत अच्छे से एंजॉय किया है। माना यही जाता है अगर आपको सेशन पसंद आया हो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।
दोस्तों साथ ही साथ बता दें 400 ज्योमेट्री के क्वेश्चन प्रकाश अवस्थी ऐप में इस किताब के फ्री है। जी हाँ, अगर आप देखना चाहते हो कि ज्योमेट्री के कैसे 400 क्वेश्चन, तो प्रकाश अवस्थी ऐप को डाउनलोड करके ज्योमेट्री के 400 क्वेश्चन भी आप पढ़ सकते हो इस किताब के। तो एसएससी के लिए हमने ये किताब प्रॉपर प्रकाश अवस्थी ऐप में पढ़ा रखी है। जब भी बाय करें तो आप प्रकाश अवस्थी ऐप को डाउनलोड कर ले, वहां पर स्टोर में क्लिक कर ले। ये थर्ड नंबर का कोर्स है, अभी ट्रिपल नाइन दिखा रहा है पर इतने में नहीं, बिग डिस्काउंट दे रखा है, ठीक है। और डिस्काउंट क्या दे रखा है वो आपको बता दे रहे हैं। ये ट्रिपल नाइन की जगह आप जब स्क्रॉल करेंगे तो कूपन कोड दिखाएगा और कूपन कोड आप अप्लाई करेंगे बच्चा तो इसकी फीस 399 यानी 400 रुपए हो जाएगी, दो साल की वैलिडिटी के साथ एसएससी का। और बता दें advance maths में हमने थ्योरी के भी लेक्चर दिए हुए हैं। आप जब ऐप को डाउनलोड करेंगे तो आप प्रॉपर वहां पहले कोर्स को देख सकते हैं, क्योंकि प्रॉपर वीडियो पड़े हुए हैं। और सेशन पसंद आ रहा है लाइक शेयर जरूर कीजिए ज्यादा से ज्यादा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।